जैशिक रिष्टा स्वागत है आपका सार्तित रिष्टा के साथ कैसे हैं आप लो भाई आज हम जिस टॉपिक पे आपसे बात करने आए हैं वो टॉपिक है पती और पत्नी का पती पत्नी का रिष्टा जब एक साथ होने की बज़ाए एक दूसरे से जुदा होने लगे जब ये रिष्टा एक दूसरे का होने की बज़ाए एक दूसरे से अलग होने लगे जब एक दूसरे के साथ सुख दुख की कसमे खाने के बाद साथ ना चलके अलग अलग चलने पर विवश हो जाए तब इनसान क्या करे ये वो रिष्टा है जो शायद इनसान को सबसे ज़्यादा खुशी देता है हिम्मत देता है, ताकत देता है एक लड़की शायद अपने पिता के बाद किसी और इनसान के साथ किसी और मर्द के साथ सबसे ज़्यादा सिक्यॉर्ड होती है तो वो उसका पती होता है से जादा भरोसा करता है तो वो उसकी बीवी होती है पर जब ये इतना मजबूत रिष्टा कहीं खटास में आने लग जाए और एक दूसरे से दामन छुड़ाने लग जाए तब क्या करना चाहिए मैं तो आपके एस्टोलाजर हूँ वास्तुशास्ती हूँ चहरा देखती हूँ आवाज पढ़ती हूँ हाथों की लखीरे पढ़ती हूँ पर दिल दिमाग और जज़बात पढ़ने का काम भी थोड़ा बहुत कर लेती हूँ शायद इसी लिए बार बार इस रिष्टे को तूटने से बचाने के उपाए लेकर आपके सामने चली आती हूँ कहना असान है बोलना बहुत जादा सरल है कि रिष्टे को बचा लीजिए पर ना जाने अंगिनत कितनी ऐसी चीज़े होती है जब इनसान विवश हो जाता है उससे तोड़ने पर बरदाश की नजने किती सीमाए पार हो जाती है तब जाकर ये फैसला होता है कि अब साथ नहीं होंगे पर जब आप ये सोचो कि अब साथ नहीं होंगे तो उससे पहले एक उपाए जरूर कर लो वो उपाए जो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ वैसे तो पती-पत्नी के रिष्टे को बांधने के लिए मैंने बहुत सारे उपाए बताए है बहुत सारे घरेलू, सरल, उपाए मैं आपको नियमित रूप से बताती रहती हूँ बहुत सारे लोगों को उससे फाइदा भी हुआ, बहुतोंने कमेंट्स भी करे पर जिनका शायद हमारे साथ परिचे नया है, जिन्नोंने अभी हमें जॉइन किया है, जो अभी हमको देखना चालू हुए है या जिनको किसी काम से कोई फाइदा नहीं मिल पाया है, वो ये उपाए एक बार जरूर करके देखे करना क्या है आपको, आपको एक मटकी लेनी है, उस मटकी को आपको पीले रंग से अच्छी से पोत लेना है उसमें आपको सरसों का तेल भरना है, काले कपड़े से उसके मूँ को धक देना है और शनिवार की रात्री में जाकर आपको उसको किसी संसान जगे पर गाड़ाना है अगर पत्ति-पत्नी का रिष्टा बिलकुल इतनी सी डोरी पर तिका है और एकदम तूठी गया है समझ लीजे तो ये आखरी उपाय जरूर कर लीजे ये वो आखरी उक्सिजन का स्लेंडर है जो शायद आपके रिष्टे को वेंटी लेटर से उतार कर वापस जिंदगी देने का काम कर चाए करिएगा जरूर और मुझे बताईएगा जरूर कि इससे आपके जीवन में क्या परिवर्टन आता है हमारे पास एक कुंडली आई है जिसे हम डिसकस करने आए हैं आपसे ये कुंडली आई है निलेश की निलेश ने मुझे से पूचा है कि मैं गॉर्मेंट जॉब में जाना चाहता हूँ पर मेरे पापा का पैत्रिक अपना खुद का बिजनस है तो आप मुझे क्या सजेस्ट करेंगे कि मुझे पापा का बिजनस करना चाहिए या मुझे गॉर्मेंट जॉब में जाना चाहिए निलेश आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग तो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट करूँगी कि आपको अपने फादर का बिजनस जॉइन करना चाहिए वही आपके लिए फाइदे मन्द भी रहेगा और उस चीज से आपको आगे जाके लाब भी काफी प्राप्त होगा आप गॉर्मेंट जॉब के लिए ट्राइ करना चाहते हैं आप कर सकते हैं पर उसमें कोई बहुत जादा सफलता या बहुत उचा पद मिलता हुआ मुझे दिखाई नहीं देता है तो आप अगर मुझसे ये कहें कि मैं आपको क्या सजेस्ट करूँगी तो मैं आपको डेफिनिटली पापा का बिजनस ही जॉइन करने का सजेशन दूँगी चलिए आज के लिए इजाज़त दीजे मैं फिर आऊंगी कुछ नया कुछ अलग कुछ अद्बूत लेकर तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा रिष्टों में मजबूती बना के रखेगा अपने इस सारते के साथ यूँ जुड़े रहिएगा प्यार देते रहिएगा प्यार लेते रहिएगा ख्याल रखेगा अपना और उनका जिन से आप प्यार करते हैं आप अपने इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। हम जल्द आपसे मिलने आएंगे तब तक के लिए, जैश्यक्रिश्णा।